हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Exam Is On पे। तो फिर से मैं हाजिर हूँ 10 जुलाई 2021 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। देखिए, आज के बाद जो current affairs की वीडियो है वो मॉर्निंग में सिक्स ए एम पे अपलोड होगी, सिक्स ए एम पे, और डेली पी आई बी एनालिसिस शाम को सिक्स पी एम पे अपलोड होगा। और अगर आप ये दोनों वीडियो देख लेते हैं तो मुझे नहीं लगता कि जनरल अवेयरनेस के लिए आपको कुछ और पढ़ने की जरूरत है। तो आप कंप्लीट वीडियो ध्यान से देखिए, क्योंकि लास्ट में आपको दो क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, इंडिया का पहला इंटरनेशनल मैरीटाइम आर्बिट्रेशन सेंटर कहाँ सेटअप किया गया है? तो भारत का पहला international maritime arbitration centre Gujarat में सेटअप किया गया। कहाँ पे? गुजरात में। गुजरात की गिफ्ट सिटी जो है वहाँ पर international maritime arbitration centre setup किया गया है, जिसका नाम होगा Gujarat international maritime arbitration centre. इसके लिए गुजरात मैरीटाइम यूनिवर्सिटी और I F S C A ने आपस में एम ओ you sign किया है। ये जो जी मैक है यानी Gujarat international maritime arbitration centre, अपनी तरह का पहला आर्बिट्रेशन सेंटर होगा इंडिया में, जहां पर मैरीटाइम और शिपिंग इंडस्ट्री से रिलेटेड आर्बिट्रेशन और मीडिएशन को मैनेज किया जाएगा। अभी तक इंडिया में 35 आर्बिट्रेशन सेंटर हैं, लेकिन स्पेसिफिकली मैरीटाइम सेक्टर के लिए कोई भी आर्बिट्रेशन सेंटर नहीं है। उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, उसके लिए हम लोग सिंगापुर आर्बिट्रेशन सेंटर का यूज करते हैं। तो याद रखिएगा, गिफ्ट सिटी में इंडिया का पहला international maritime arbitration centre setup किया गया है। और कौन रेगुलेट करेगा इसको? I F S C A इसको रेगुलेट करेगा। आई, I F S C A की बात करें, international financial service centre authority, total 9 member होते हैं, इनका टेन्योर होता है 3 इयर्स के लिए। I F S C A के फर्स्ट चेयरमैन कौन है? इंजेती श्रीनिवास, इनका भी टेन्योर 3 इयर्स के लिए याद रखिएगा। गुजरात इस समय बहुत चर्चा में है क्योंकि गुजरात की एक पंचमुली लेक है। कौन सी? Panchmuli lake, statue of unity के पास है पंचमुली लेक। वहां से 194 क्रोकोडाइल शिफ्ट किए गए हैं और अब इंडिया की पहली मैरीटाइम आर्बिट्रेशन सेंटर कहाँ सेटअप की गई? गिफ्ट सिटी गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीआरडीओ द्वारा किसके साथ मिलकर MTech programme in defence technology launch किया गया है? क्योंकि एमटेक है तो एक कॉमन सेंस से आप लगा सकते हैं कि ए आई सी टी ई इसमें इन्वॉल्व होगा, all India council for technical education. ये देख लीजिए, all India council for technical education DRDO के साथ मिलकर इन्होंने MTech programme in defence technology launch किया है। आपसे एग्जाम में ये भी पूछ सकते हैं और साथ ही साथ ये भी पूछ सकते हैं कि ये जो MTech programme in defence technology है इसमें कितनी स्ट्रीम्स को शामिल किया गया है, यानी कितनी स्ट्रीम्स में एमटेक प्रोवाइड किया जाएगा। तो टोटल 6 स्ट्रीम में ये एमटेक प्रोवाइड किया जाएगा। तो याद रखिएगा, डीआरडीओ और ए आई सी टी ने साथ में मिलकर MTech programme in defence technology launch किया है और ये एमटेक प्रोग्राम 6 स्ट्रीम में अवेलेबल होगा। ये स्ट्रीम्स रटने की आपको जरूरत नहीं है। डीआरडीओ की बात करें, 1958 में स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है। चेयरमैन है डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। डीआरडीओ का मोटो है strength origin is in knowledge, यानी बलस मूलम विज्ञानम। और डीआरडीओ द्वारा एल एंड टी के साथ मिलकर 12 short span bridging system develop किए गए थे 10 मीटर लेंथ के, ये हम लोग पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन इंडिया का पहला रेलवे स्टेशन बना है जहां पर movable fresh water tunnel aquarium located है? तो movable fresh water tunnel aquarium वाला इंडिया का पहला रेलवे स्टेशन हो गया है बेंगलुरु। कौन? बेंगलुरु। ये देख लीजिए, ये है आपकी movable fresh water tunnel aquarium, यानी जब आप इसके भीतर से गुजरेंगे तो आपको लगेगा एक बहते हुए पानी के एक्वेरियम से हम लोग गुजर रहे हैं। इसको अमेज़न रिवर के हिसाब से बनाया गया है। ऐसा ही अमेज़न रिवर पर भी बना है, बारह फीट लंबा। सेम वैसा ही movable fresh water tunnel aquarium कहाँ बनाया गया है? बेंगलुरु रेलवे स्टेशन पर। ऐसा इंडिया में पहली बार बनाया गया है। और बेंगलुरु रेलवे स्टेशन का दूसरा नाम है क्रांतिवीरा संगोली रयन्ना रेलवे स्टेशन। तो आप इतना कंफ्यूज मत होइएगा। इंडियन रेलवे की बात करें तो इंडिया में पहली रेलगाड़ी चली थी सोलह अप्रैल अट्ठारह सौ तिरपन को, मुंबई से थाने के बीच में चली थी थर्टी सेवन किलोमीटर के लिए। वर्तमान में मिनिस्टर ऑफ रेलवे कौन है? दो दिन पहले अपॉइंट हुए हैं अश्विनी वैष्णव। नाम है रखिएगा, नए रेल मिनिस्टर कौन है? अश्विनी वैष्णव। और रेलवे बोर्ड के चेयरमैन और सीईओ कौन है? सुनीत शर्मा, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुलेटिन एक न्यूज टेलर प्रोग्राम है, किसने लॉन्च किया है? तो बुलेटिन इसको लॉन्च किया है फेसबुक ने। किसने? फेसबुक ने। हाल ही में फेसबुक द्वारा बुलेटिन लॉन्च किया गया है जो कि एक न्यूज टेलर प्रोग्राम है। बुलेटिन इसका मेन पर्पस क्या है? यूएस यानी अमेरिका में राइटर्स को प्रमोट करना, जो इंडिपेंडेंट राइटर होते हैं उनको प्रमोट करना। तो इसके लिए बुलेटिन न्यूज टेलर प्रोग्राम किसने लॉन्च किया है? फेसबुक ने। फेसबुक की बात करें दो हज़ार चार में इसकी स्थापना हुई थी। कैलिफोर्निया यानी सिलिकॉन वैली में इसका हेडक्वार्टर है। फाउंडर एंड सीईओ कौन? मार्क जुकरबर्ग। सीएफओ मत याद रखिए आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन आर्मी द्वारा कैप्टन गुरजिंदर सिंह सूरी की याद में वॉर मेमोरियल कहाँ पे स्थापित किया गया है या फिर इनॉग्रेट किया गया है? तो इंडियन आर्मी द्वारा हाल ही में जम्मू कश्मीर के गुलबर्ग में वॉर मेमोरियल इनॉग्रेट किया गया है कैप्टन गुरजिंदर सिंह सूरी की याद में। ये हैं आपके कैप्टन गुरजिंदर सिंह सूरी, इन्हीं की याद में गुलमर्ग में एक वॉर मेमोरियल इनॉग्रेट किया गया है। देखिए कैप्टन गुरजिंदर सिंह सूरी, इनको मरणोपरांत महावीर चक्र से सम्मानित किया गया था। नाइनटीन नाइनटी नाइन में, उन्नीस सौ निन्यानवे में इंडियन आर्मी द्वारा एक ऑपरेशन बिरसा मुंडा रन किया गया था पाकिस्तानी पोस्ट को तबाह करने के लिए। उस बिरसा मुंडा ऑपरेशन में कैप्टन गुरजिंदर सिंह सूरी का निधन हो गया था। कौन? कैप्टन गुरजिंदर सिंह सूरी। तो उन्हीं की याद में एक आर्मी मेमोरियल या फिर वॉर मेमोरियल कहाँ बनाया गया है? गुलमर्गा। गुलबर्गा कहाँ पे? कश्मीर में। गुलबर्गा मैंने आपको बताया था कि इंडियन आर्मी द्वारा गुलमर्ग कश्मीर में एक फायरिंग रेंज का नाम विद्या बालन के नाम पे रखा गया है। तो गुलमर्ग बहुत चर्चा में आपको याद रखना है। इंडियन आर्मी की बात करें एटीन नाइन्टी फाइव में स्थापना हुई थी। मोटो है सर्विस बिफोर सेल्फ। वर्तमान में ट्वेंटी एट्थ आर्मी चीफ कौन है? एम एम नरवणे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टीफन लॉफवेन हाल ही में किस देश के प्राइम मिनिस्टर वापस री इलेक्ट हुए हैं? तो कुछ दिन पहले मैंने बताया था आपको, स्वीडन के प्राइम मिनिस्टर थे स्टीफन लोफवेन, स्वीडन के पहले प्राइम मिनिस्टर बन गए थे जिन्होंने विश्वास मत खोने के कारण रिजाइन किया था, यानी कॉन्फिडेंस मोशन हारने के कारण रिजाइन किया था स्टीफन लॉफवेन ने। और वापस से अब ये स्टीफन लॉफवेन स्वीडन के प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं, आपको रखना है। तो स्वीडन के प्राइम मिनिस्टर कौन बने हैं? स्टीफन लॉफवेन हाल ही में बने हैं। ये मैप में देख लीजिए, स्वीडन कैपिटल है स्टॉकहोम, करेंसी क्या है? स्वीडिश क्रोना। और स्टीफन लॉफवेन अब स्वीडन के प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sparsh system for pension administration Raksha programme किस मिनिस्ट्री द्वारा लॉन्च किया था? तो स्पर्श प्रोग्राम लॉन्च किया था मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा। किसके द्वारा? मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा। जो एम्प्लॉयज हैं उनको पेंशन, डिफेंस पेंशन प्रोवाइड करने के लिए ये स्पर्श प्रोग्राम लॉन्च किया था, system for pension administration Raksha, नाम याद रखिएगा। ये जो स्पर्श प्रोग्राम है इसमें दो लार्जेस्ट बैंकों को चुना गया है, एसबीआई और पीएनबी। तो बहुत मैक्सिमम अगर आपसे ये पूछेंगे एग्जाम में कि स्पर्श किसका प्रोग्राम है, तो डिफेंस मिनिस्ट्री का पेंशन सिस्टम प्रोग्राम है स्पर्श। फुल फॉर्म याद रखिएगा, system for pension administration Raksha. उसके आगे आपसे ये पूछ सकते हैं स्पर्श प्रोग्राम के लिए कितनी बैंकों को चुना गया है, उनका नाम क्या है, तो एसबीआई और पीएनबी को स्पर्श प्रोग्राम के लिए चुना गया है डिफेंस मिनिस्ट्री द्वारा। और डिफेंस मिनिस्ट्री में कोई चेंज नहीं हुआ, राजनाथ सिंह अभी भी हैं, कल भी थे, परसों भी रहेंगे, हमेशा रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हंगर वायरस मल्टीप्लाइज रिपोर्ट किसने रिलीज की है? तो हंगर वायरस मल्टीप्लाइज रिपोर्ट ये रिलीज की है ऑक्सफैम इंटरनेशनल। किसने? ऑक्सफैम ने। हाल ही में ऑक्सफैम की हंगर वायरस मल्टीप्लाइज रिपोर्ट जारी की गई है। इसमें बताया गया है कि हंगर जो है कोविड नाइन्टीन से ज़्यादा नुकसानदेह है। क्यों? क्योंकि कोविड नाइन्टीन के कारण एक मिनट में सात लोगों की मौत हो रही है कोविड नाइन्टीन के कारण, वहीं हंगर के कारण एक मिनट में ग्यारह लोगों की मौत हो रही है। तो हंगर जो है कोविड नाइन्टीन से ज़्यादा खतरनाक है। हंगर में जो ग्यारह लोगों की मौत हो रही है उसका मेन कारण है थ्री सी। थ्री सी मतलब कॉन्फ्लिक्ट, कोविड नाइन्टीन और क्लाइमेट क्राइसिस। ये तीनों कारण हैं जिनकी वजह से हंगर के चलते ग्यारह लोगों की मौत हो रही है। हालांकि ये, ये जो थ्री सी हैं इनके कारण पाँच लाख बीस हजार लोग भुखमरी का शिकार हो गए हैं। तो हमारे इंडिया में यही थ्री सी काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट डाल रहे हैं, कोविड नाइन्टीन, कॉन्फ्लिक्ट और क्लाइमेट क्राइसिस। ये थ्री सी याद रखिएगा, ऑक्सफैम ने अपनी रिपोर्ट में स्पेशली बताया है इन थ्री सी को। ऑक्सफैम की रिपोर्ट का नाम है हंगर वायरस मल्टीप्लाइज रिपोर्ट। तो हंगर के कारण ग्यारह लोग मर रहे हैं एक मिनट में और कोविड के कारण सात लोग मर रहे हैं एक मिनट में। ऑक्सफैम ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि वर्तमान में एक सौ पचपन मिलियन लोग भुखमरी में जी रहे हैं, जो कि दो हज़ार बीस से बीस मिलियन अधिक हैं। तो ये अपनी ऑक्सफैम ने अपनी रिपोर्ट में बताया है, याद रखिएगा। ऑक्सफैम का हेडक्वार्टर कहाँ है? नैरोबी, केन्या में, और गैब्रिला बुचर इसके डायरेक्टर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स रिपोर्ट 2021 किसके द्वारा पब्लिश की गई है? तो sustainable development goals report ये पब्लिश की गई है यूएन दिशा के द्वारा। किसके द्वारा? यूएन दिशा। देखिए कुछ दिन पहले ही न्यूयॉर्क में high level political forum on sustainable development organise किया गया है 2021 का session. High level political forum on sustainable development UN द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया है न्यूयॉर्क में। उसी में ये रिपोर्ट जारी की गई है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स रिपोर्ट 2021। किसने जारी की है? UN Disha, United Nation Department of Economic and Social Affairs, UN Disha ने जारी की है रिपोर्ट। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि 2016 के दौरान जो ग्लोबल एसडीजी डाटाबेस था उसमें 115 एसडीजी इंडिकेटर्स थे, लेकिन यही 2021 में बढ़कर 211 हो गए हैं। तो 2021 में एसडीजी डाटाबेस में इंडिकेटर्स की संख्या बढ़कर कितनी हो गई? 211। ये फैक्ट याद रखिएगा as per sustainable development goals report 2021। UN secretary general ने ऐसा कहा है कि पिछले 20 वर्षों में पहली बार ऐसा हुआ है कि 119 से लेकर 124 मिलियन लोग वापस एक्सट्रीम पॉवर्टी में चले गए हैं 2020 के दौरान। तो पिछले 20 वर्षों में पहली बार 2020 ऐसा वर्ष रहा है कि एक्सट्रीम पॉवर्टी में 119 से लेकर 124 मिलियन लोग चले गए हैं as per UN secretary general. Sustainable development goals आपको पता ही है, इनका ऑफिशियल नाम है transforming our world the 2030 agenda for sustainable development, ये ऑफिशियल नाम है इसका। टोटल 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं और 169 टारगेट्स हैं, इंक्लूडिंग 304 इंडिकेटर्स। हालांकि यहाँ पे देखिएगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स रिपोर्ट किसने जारी की है? यूएन दिशा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस स्टेट ने ऑफिशियली अनाउंस किया है कि उसके यहाँ पहला केस पाया गया है जीका वायरस का? तो इससे पहले भी ये स्टेट जो है जीका वायरस के लिए बहुत फेमस हुआ चुका है, केरल। केरल में जीका वायरस का पहला केस पाया गया है हाल ही में। शायद ये आपके लिए इंपॉर्टेंट ना हो, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है कि जीका फैलता किससे है? तो मॉस्किटो से फैलता है, ठीक है। वायरल इन्फेक्शन है, वायरस जनित रोग है। और केरल इंडिया का पहला स्टेट हो गया जहाँ पे जीका वायरस पाया गया है। जीका वायरस की फैमिली का नाम है फ्लेविविराइडे, जिससे आपको डेंगू, चिकनगुनिया, येलो फीवर, जापानी इंसेफ्लाइटिस, वेस्ट नील वायरस होता है। ये सब जीका वायरस के ही प्रकार हैं, याद रखिएगा। एडिस एजिप्टी और एडिस एल्बोपिक्टस, ये जो मच्छर होते हैं उनके काटने से फैलता है आपका जीका वायरस। तो एडिस एजिप्टी से तो आप जान पहचान रखते होंगे, डेंगू, चिकनगुनिया, ठीक है, तो सेम वैसे ही फैलता। अच्छा, जीका वायरस क्यों नाम पड़ा? क्योंकि 1947 में पहली बार ये युगांडा के जीका फॉरेस्ट में पाया गया था। तो जीका फॉरेस्ट कहाँ लोकेटेड है? युगांडा। और ये है मैप में केरल, जहां पर जीका वायरस इंडिया में पाया गया है। इससे पहले 2015-16 में ये एपिडेमिक घोषित किया जा चुका है, कहाँ पे? युगांडा में। इसकी कोई वैक्सीन नहीं है जीका वायरस की। तो पेंडेमिक चल रहा है, अब एपिडेमिक हमारे इंडिया का एंडेमिक ना हो जाए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लैंसेट की रिपोर्ट के अनुसार ये जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, जलवायु परिवर्तन, इसमें हॉट और कोल्ड वेदर के कारण इंडिया में एनुअली कितनी डेथ जो है क्लाइमेट चेंज के कारण हो रही हैं। तो इंडिया में हर वर्ष सात लाख चालीस हज़ार लोग डायरेक्टली और इनडायरेक्टली क्लाइमेट चेंज के कारण मर रहे हैं। ये देख लीजिए, लांसेट ने एक पब्लिकेशन जारी किया है, लांसेट प्लानिटरी हेल्थ जर्नल। इन्होंने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि इंडिया में एवरेज एनुअल लगभग सात लाख चालीस हज़ार डेथ होती हैं क्लाइमेट चेंज के चलते, चाहे वो डायरेक्टली हो या इनडायरेक्टली हो। तो सात लाख चालीस हज़ार डेथ इंडिया में एनुअली होती हैं क्लाइमेट चेंज के चलते, याद रखिएगा लांसेट की रिपोर्ट के अनुसार। लांसेट ने कहा है पिछले दस वर्षों में यानी दो हज़ार से लेकर दो हज़ार उन्नीस तक जो ये डेथ हैं वो टेम्परेचर बढ़ने के कारण यानी हॉट टेम्परेचर के कारण अधिक हो रही हैं। एक दशक में यानी दस वर्षों में टेम्परेचर एवरेज 0.26 डिग्री बढ़ ही रहा है, 0.26 डिग्री बढ़ ही रहा है लैंसेट की रिपोर्ट के अनुसार। और सबसे ज़्यादा डेथ रेट कहाँ पे बढ़ रहा है? तो ईस्टर्न यूरोप और सब सहारा अफ्रीका, यहाँ पर हाईएस्ट हीट और cold related death death rate रहा है। तो ईस्टर्न यूरोप और सब सहारा अफ्रीका याद रखिएगा हाईएस्ट डेथ रेट रहा है क्लाइमेट चेंज के चलते। लैंसेट एक वीकली जर्नल है जो कि लंदन, न्यूयॉर्क और बीजिंग से पब्लिश होता है। इंडिया में कितने लोग मर रहे हैं प्रतिवर्ष? सात लाख चालीस हज़ार लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड स्कीम, इसमें मॉडिफिकेशन किया गया है। आपको बताना है अब ये वैलिड कब तक रहेगी। तो एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड स्कीम पहले दो हज़ार उनतीस तक वैलिड थी, अब ये दो हज़ार तैंतीस तक वैलिड रहेगी, दो हज़ार बत्तीस तैंतीस तक। पढ़ते हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चाहता है कि ये जो एक लाख करोड़ का टोटल लोन है एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड स्कीम के तहत, इसको डिस्पर्स कर दिया है। इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसका टेन्योर बढ़ा दिया, पहले दस वर्ष के लिए था, अब इसको तेरह वर्ष के लिए कर दिया है। यानी पहले दो हज़ार उनतीस तक के लिए था, अब इसको दो हज़ार तैंतीस तक के लिए कर दिया है, यानी दो हज़ार तैंतीस तक अब ये लोन डिस्पर्स किए जा सकते हैं maximum period. Government of India ने एक और चाल चली है कि कुछ और कमिटी शामिल कर ली, जैसे एपीएमसी को भी शामिल कर लिया है, पहले नहीं शामिल थी एपीएमसी, पहले एफपीओ शामिल थे इसमें। एपीएमसी को अब कह दिया कि दो करोड़ तक का लोन ले सकते हैं एआईएफ के तहत, एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड के तहत ये दो करोड़ तक का लोन एपीएमसी को भी दिया जा सकता है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने तीन से चार वर्षों में चार हज़ार तीन सौ करोड़ डिसबर्स किए हैं। तो इतनी स्लो स्पीड से ये रन कर रहे हैं कि ये समाप्त ही नहीं हो पाएगा। पहले रीपेमेंट पीरियड चार वर्ष का था, अब इसको बढ़ाकर छः वर्ष कर दिया है, यानी दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक आपको रीपेमेंट करना है। मैंने अभी बताया टेन्योर स्पीड स्कीम का क्या था, दो हज़ार उनतीस यानी दस वर्ष तक था, अब इसको बढ़ाकर तेरह वर्ष यानी दो हज़ार तैंतीस तक कर दिया गया है। एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड यानी ये जो एक लाख करोड़ है, इसके तहत लॉन्ग और मीडियम तक के डेप्ट देने हैं ताकि पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर बन सके कंट्री में और कम्युनिटी फार्मिंग को बढ़ावा मिले। तो प्री हार्वेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए नहीं, पोस्ट हार्वेस्ट के लिए याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये जो आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सीमेंट सेक्टर में यानी सीमेंट इंडस्ट्री के लिए 25 मेंबर का डेवलपमेंट काउंसिल बनाई है, इसके हेड कौन होंगे? तो 25 मेंबर्स डेवलपमेंट काउंसिल बनी है सीमेंट इंडस्ट्री के लिए, इसके हेड होंगे पुनीत डालमिया। कौन? डालमिया ग्रुप ऑफ सीमेंट के हेड पुनीत डालमिया। ये देख लीजिए, ये हैं पुनीत डालमिया। ये 25 member development council for cement industry के हेड होंगे। पर्पस क्या है? काउंसिल सजेस्ट करेगी कि कॉस्ट मैकेनिज्म क्या अपनाया जाए ताकि कॉस्ट कम लगे, क्वालिटी भी इंप्रूव हो और कई सारे सीमेंट सेक्टर के रिफॉर्म हो सकें। तो पुनीत डालमिया को 25 मेंबर एक्सपर्ट कमेटी का हेड बनाया गया है जो कि सीमेंट इंडस्ट्री के लिए बनाई गई है। तो पुनीत डालमिया कमेटी किससे रिलेटेड है? सीमेंट इंडस्ट्री में रिवैम्पनाइजेशन के हिसाब से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इटालियन नेवी के साथ जो इंडिया की एक्सरसाइज हो रही है उसमें इंडिया के किस नेवल शिप ने पार्टिसिपेट किया है? तो इंडिया के नेवल शिप आईएनएस तबार ने, आईएनएस तबार ने इटली इंडिया की नेवी की जो नेवल एक्सरसाइज हो रही है उसमें पार्टिसिपेट किया है। बस इतना ही इंपॉर्टेंट है। INS Tabar, Indian naval ship Tabar, ये मिलिट्री एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करेगा जो कि इटालियन नेवी के साथ हो रही है। आईएनएस तबार बहुत खास याद रखिएगा। ये जो एक्सरसाइज हो रही है वो 3 जुलाई को हो रही है मेडिटेरेनियन सी में। पोर्ट का नाम क्या है? पोर्ट ऑफ नेपल्स, इटली का पोर्ट है, याद रखिएगा, पोर्ट ऑफ नेपल्स। वहीं पर आईएनएस तबार जो है इटालियन नेवी को ज्वाइन करेगा। तो एग्जाम में आपसे पूछ सकते हैं पोर्ट ऑफ नेपल्स कहाँ स्थित है? मेडिटेरेनियन सी में स्थित है और इटली का पोर्ट है। वहीं पर आईएनएस तबार पार्टिसिपेट करेगा मिलिट्री एक्सरसाइज में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा अनाउंस किया गया है कि कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड एक्ट में वो संशोधन करेगा। ये कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड एक्ट कब पास हुआ था? 1979 में, उन्नीस सौ उन्यासी में कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड एक्ट पास हुआ था। ये देख लीजिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डिसाइड किया है कि कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड एक्ट 1979 में वो संशोधन करेगा। ये जो संशोधन हुआ इसके तहत जो चेयरमैन है वो नॉन एग्जीक्यूटिव पर्सन हो जाएंगे, अभी एग्जीक्यूटिव पर्सन है। साथ ही साथ सेंटर 6 मेंबर्स को नॉमिनेट करेगा, जिसमें से 4 मेंबर 4 स्टेट से लिए जाएंगे। उसके अलावा 2 और मेंबर लिए जाएंगे आंध्र प्रदेश और गुजरात से। तो टोटल 6 मेंबर को सेंटर नॉमिनेट करेगा। पहले से जो 4 मेंबर लिए जा रहे हैं उनके अलावा 2 और मेंबर लिए जाएंगे गुजरात और आंध्र प्रदेश से। तो ये स्टेट याद रखिएगा। साथ ही साथ चेयरमैन होगा वो नॉन एग्जीक्यूटिव हो जाएगा as per coconut development board act 1979। Coconut development board की बात करें, एक स्टैचुरी बॉडी है, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के तहत कार्य करती है। 1981 में स्थापना की गई थी। कोकोनट डेवलपमेंट बोर्ड का हेडक्वार्टर है कोची, केरला में, और वर्तमान में चेयरमैन कौन है? राजबीर सिंह पंवर। आज का लास्ट क्वेश्चन है, रिचर्ड डोनर, हाल ही में इनका निधन हो गया, ये कहाँ से बिलोंग करते थे? तो रिचर्ड डोनर ये बिलोंग करते थे यूएस, अमेरिका से। कहाँ से? यूएस से। ये देख लीजिए, ये हैं आपके रिचर्ड डोनर, हाल ही में इनका निधन हो गया। यूएस से बिलोंग करते थे रिचर्ड डोनर और जाने माने फिल्म मेकर थे। ये देख लीजिए, फिल्म मेकर थे रिचर्ड डोनर। तो बस याद रखिएगा, Richard Donner America film maker, हाल ही में निधन हो गया। ये आज की वीडियो से क्वेश्चन है, बहुत ईजी है, आई होप कि आप इनका जवाब दे पाएंगे। जल्दी मिलते हैं आप सभी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।